Hello dear students, welcome to our channel Educational Goal. और आज के इस वीडियो में हमारी जो सीरीज चल रही है class 10th english के लिए, उसी में आज हमारी जो अगली यूनिट है, अ, second unit two stories about flying, जिसमें दो कहानियां हैं। पहली कहानी का नाम है इस फर्स्ट flight, इसी के question answer हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। कहानी आप सभी को याद है कि एक छोटा समुद्री पक्षी होता है जो अपनी पहली उड़ान के लिए बहुत डरता है। उसके दो भाई और एक बहन है जो ऑलरेडी उड़ चुके हैं, उनके पंख आ गए थे, वो उड़ गए थे, जो इससे छोटे थे, लेकिन ये उनसे बड़ा होते हुए भी भयभीत है। इसको लगता है कि ये चट्टान से नीचे समुद्र में गिर जाएगा और डूब जाएगा। तो इसके माता-पिता इसको इनकरेज करते हैं, इसका साहस बढ़ाते हैं और ये अपनी पहली उड़ान में कामयाब हो पाता है। ठीक है, इसी के question answer हैं। दो क्वेश्चन तो आपकी, अ, बुक्स से ही हैं और दो एक्स्ट्रा मैंने लिए हैं ताकि, ताकि आपकी जो तैयारी है वो अच्छे से हो सके। ठीक है, देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, Why was the young seagull afraid to fly? कि जो वो छोटा समुद्री पक्षी था वो, अ, उड़ने से, से भयभीत क्यों था। ठीक है, तो देखते हैं जरा। The young seagull was afraid to fly because it was his first flight, क्योंकि ये उसकी पहली उड़ान थी। He thought that his wings would not support him. उसने सोचा कि उसके पंख उसको सपोर्ट नहीं करेंगे while flying, जब वो उड़ेगा तब उसके पंख उसको सपोर्ट नहीं करेंगे। And eventually he would drown, और आखिरकार वो डूब जाएगा। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन है, What compelled the young seagull to finally fly? वो क्या था जिसने उस छोटे समुद्री पक्षी को उड़ने के लिए मजबूर कर दिया आखिरकार। ठीक है, तो देखिए वो 24 घंटे से भूखा उस चट्टान पर खड़ा हुआ था, कोई भी उसके पास आ नहीं रहा था। ठीक है, जैसे ही माता अपनी चोंच में मछली दबा करके लाई, उस भूख के मारे, आ, इस छोटे समुद्री पक्षी ने जंप लगा दी। ठीक है, और इस तरह से वो उड़ना सीख गया। तो देखिए जरा, The young seagull was very hungry, बहुत भूखा था छोटा समुद्री पक्षी। It was his hunger that ultimately compelled and encouraged him to fly. ये उसकी भूख ही थी जिसने आखिरकार, अल्टीमेटली मतलब आखिरकार उसको मजबूर किया, उसको इनकरेज किया उड़ने के लिए। इनकरेज मतलब साहस बढ़ाया। ठीक है, When the seagull saw his mother tearing at a piece of fish that lay at her feet, his hunger got intensified.
जब उस छोटे समुद्री पक्षी ने अपनी माता के पैरों में उस मछली के टुकड़े को देखा जो माता उसको क्या कर रही है, टीयर कर रही है, उसको फाड़ रही है, तो उसकी भूख और भी ज़्यादा इंटेंसिफाई हो गई। इंटेंसिफाई हो गई मतलब कि बढ़ गई, ठीक है, और इस तरह से उसने जंप लगा दी, ठीक है। अब ये दो अलग और प्रश्न हैं। देखिए पहला प्रश्न है हमारा, मतलब यानी कि थर्ड प्रश्न, what was the young seagull's experience during his first flight, कि जो छोटा समुद्री पक्षी था उसका क्या अनुभव था अपनी पहली उड़ान के दौरान, ठीक है। तो देखते हैं जरा। Falling from the ledge the seagull was terrified, कि जब वो उस चट्टान से, उस किनारे से नीचे गिर रहा था तब तो भयभीत था समुद्री पक्षी की, भाई अब तो गया। But soon he started soaring and then flying, लेकिन अगले ही पल वो तो उड़ने लग गया, दहाड़ मारने लग गया, ठीक है। आ, मतलब वो सोरिंग का हम कह सकते हैं कि ये उड़ने की एक कला होती है, मतलब वो उड़ने लग गया, ठीक है। He forgot that he did not always know how to fly, वो ये बात तो भूल ही गया था कि वो तो उड़ना जानता ही नहीं था। His fear soon turned into confidence, और उसका जो भय था वो तुरंत ही आत्मविश्वास में बदल गया। एज ही वाज लैंडिंग, और जब वो समुद्र में लैंडिंग करने जा रहा था, ही वाज अगेन अफ्रेड, उसको फिर से भय लगा कि वो फिर डूब जाएगा। But soon he regained his confidence, लेकिन जल्द ही जैसे वो समुद्री तल पर, अ, नीचे पहुँचता है और उसका फिर से कॉन्फिडेंस फिर से आ जाता है। It was a memorable first flight, और उसकी जो पहली उड़ान थी बहुत ही यादगार थी, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, what did the young seagull do to attract the attention of his mother, कि छोटे समुद्री पक्षी ने अपनी माता का ध्यान खींचने के लिए क्या किया जब माता उसके पास आ नहीं रही थी, ठीक है, उसको कोई उस किनारे पर उसके पास कोई जा नहीं रहा था उसको भोजन देने के लिए भी, तब वो क्या नाटक कर रहा था, तो देखते हैं जरा। He came slowly up to the brink of the ledge, वो चुपचाप किनारे के पास में आ गया, ठीक है, बिल्कुल किनारे पर आ गया। And stood on one leg, और एक पैर पर खड़ा हो गया। He hid the other leg under his wing, और उसने अपने, अपना दूसरा पैर अपने पंख में छुपा लिया, मतलब एक पैर पर खड़ा हो गया वो। ही क्लोज्ड वन आई, उसने एक आँख बंद कर ली। एंड then the other, और फिर दूसरी भी कर ली। And pretended to be falling asleep, और ऐसा बहाना बने, बनाने लगा कि जैसे वो सो गया है।
Thus he tried to attract the attention of his mother. इस प्रकार से वो अपनी माता का ध्यान खींचने का उसने प्रयास किया। ठीक है, कभी वो एक टांग पर खड़ा हो रहा है, ठीक है, और कभी अपनी आंखें बंद कर रहा है, फिर दूसरी आंखें भी बंद कर रहा है। इस तरह से सोने का बहाना कर रहा था कि माँ आ जाए उसके पास और उसको क्या दे दे, भोजन दे दे। तो देखिए चार क्वेश्चन है, अगर ये चार क्वेश्चन आपने कर लिए तो आपका कोई सा भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं छूटेगा और सीरीज हमारी जारी रहेगी। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना है। Thanks for watching this video.